बिसम्ल्य रख्माने रही हीम स्टूडेंट हम जो टॉपिक्स अपने डिसकस कर रहे हैं जिसमें शौर्ट आंसर क्वेस्टन डिसकस कर रहे हैं वो टाइम सीरीज से रिलेटेड हैं जो कि आपके पाफ बहुत ज़दा इंपॉर्टेंट टॉपिक समझा जाता है कि टाइम सीर से रिलेटेड जो 41 तक क्वेस्टन हैं वो आल्रेडी हमने डिसकस भी कर लिए हैं अब हमने 14 से ऑनवर्ड देखने हैं कि आपके पाफ क्वेस्टन आ रहे हैं वह आपने किस तरीके से कैसे आपको क्वेस्टन दिये जा सकते हैं टाइम सीरी से रिलेटेड और आपने उनका रिस्पॉंस किस तरीके से करने हैं स्टूरिंग कुष्टन नंबर 40 आप देखें कि वाट आर दे मैथड और मेरिंग साइक्लिकल विरियेशन तुमर्पर सिक्स मैथड हैं एक रैजिडियूल मैथड है फर्स डिफरेंड मैथड है परसंटेज रेशो मैथड है डिरेक्ट म मैथड से रिलेटेड जो आपको थियूरी है वो गिवन दे दी गई है और रैजिडियूल मैथड आपने सॉल्व करना है इसी है और यह तमाम चीज़ें आप से प्रिवियस डिसकस भी हो चुकी है अभी मेरा मकसर यह है कि मैं आपको जादा से जादा नोट्स जो हैं वो श इस तरह कुश्चेन नंबर 42 आ जाते हैं कि हाउ के इसको त्यार करने हैं बहुत सिंपल मैथड और बहुत अच्छे तरह कर दिया गए पिर यह सारे अब यही मैथड जो हैं आप से कौन से मैथड है तो यह मैं नोट्स आपको शो करवा रही हूं ताकि आप यहां से जो मैटीरियल है इनका वो कुलेक्ट कर सको फिर डिसकस्ट परसंटेज रेशो मैथड आपके पास आ जाता है तो यह भी आप देख सकते हो कि आपको त्योरेटिकली गिवन दे दिया गया है यह आपने कहा करना है कि इस मैथड इस अप्लीकेबल फॉर्द इयरली डेटा ओनली तो यह आपको इसका प्रोसीजर भी बता दिया गया है साथ में ठियोरी भी क्योंकि ठियोरी में आता ही इसका प्रोसीजर है आपने जो भी मैथड डिसकस कर रहे हो अगर आप उसका अच्छे तरीकी से प्रोसीजर लिख देते हो तो आपकी ठियोरी कम्प्लीट हो जाती है इसी तरह आपके पास आजाते है डिरेक्ट मेतड क्या है तो डिरेक्ट मेतड की भी थियोरी आपको गिवन है और इसका मेतड आपको दे दिया गया है इसी तरह आपके पास आ जाते है कि साइकलिकल विरीशन्स मेइरमेंट आफ साइकलिकल विरीशन्स क्या होती है तो इस रिलेटिज थियूरी भी आपको गिवन है यह मैं तमाम जो नोड्स हैं वो आपको शो कर वारी हूँ ताकि आप जादे से जादे इंफॉर्मेशन अपनी कर सकते हो और आपको अंदाजा हो जाएगा कि आप से शौर्ट आंसर कुस्टिन किस मैथर्ड में पूछे जाती है और आपने किस तरीके से उनका रिस्पॉंस देना है गेव एड्वांटेज डिसड्वांटेज ओफ रेफरेंस साइक्लिकल अनलेसिस मैथर्ड तो एड्वां क्योंकि स्टैस्टिक इंटर्व्यू के लिए भी जा रहे हो तो वहां भी यही चीजें आप से पूछी जाती हैं कि इनके जिसड़ोंटेज के मैथर्ड के नेम के हैं फिर मैथर्ड को सॉल्व करने का मैथर्ड क्या तो मैथर्ड आपने अगर जब तक आप नुमेरिकल युश्किल काम नहीं है हमरेगे पर सेकेंड लास्ट आ जाते हैं कि आपने ई्रमॉनिक एनलेसिज मैथड को दिसक्राइब करने है तो हर्मॉनिक एनलेसिज मैथड की थियूरी आपको गिवन है यह भी मैथडिस्ट इसका एक्स्परेंड किया गया है लास्ट वन कि हाउ-कन इन्फूइंसिस भी मियर तो आपको दे दिये गए या अपनी नोट डाउन करने हैं और यह आपके पास जो नोट है इंपोर्टन टैन्स को ज़ाद से ज़ादा शेर भी किजिएगा और खुद भी आपने नोट करने अगर फिर भी आपको किसी किसम की प्रॉब्लम होती है पहले तो आपको मैंने कहा है कि जो B.A.C. लेवल के लिए टाइम सीरीज का चैप्टर F.A.C. के लिए करवाएगे आपने वो देखना है अगर फिर भी ना समझाए तो आप मुझे कमेट्स में बताइए कमेंचल आपकी कन्फूजन को दूर करने की कोशिश करूँगी अपनी दुआउं में याद रखिएगा लाफिस